तो हम बहुत लंबी दूरी तय भी नहीं कर पाएंगे। मंजिल तक पहुंचने के लिए आप सबसे जो टिपिकल टास्क है ना, वो मैन को मैनेज करना है। If you can manage your man, your managed man, इतना पैसा आप आगे और निवेश करने के लिए तैयार हैं ताकि आप बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर। एक व्यक्ति हर एक विषय का एक्सपर्ट बन जाए ऐसा संभव ही नहीं है, इसीलिए ज़रूरत होती है। हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर amit maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं BusinessGrowth स्ट्रेटेजी के इस कोर्स में। और आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो इस बात पर निर्भर करता है कि आप क्या पिछले चैप्टर्स को ठीक तरीके से देखकर समझ चुके हैं, और अगर समझ चुके हैं और इम्प्लीमेंट करने के लिए तैयार हैं तो आज का ये चैप्टर बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करेगा आपके बिजनेस की ग्रोथ में। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वो है डेवलपमेंट ऑफ management skills, और इससे संबंधित एक चैप्टर मैं पहले ले चुका हूं जिसमें मैंने पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आपको बताया था कि भाई मैनेजमेंट का क्या स्ट्रक्चर होता है, कैसे कैसे सारी चीज़ें काम करती हैं। आज हम बात करने वाले हैं कि एक तो जो मैनेजमेंट में हमें नए स्टाफ में लोग लेने हैं उस स्टाफ का रिक्रूटमेंट हम कैसे करेंगे और अपने बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से ऑर्गेनाइज कैसे करेंगे। तो डेवलपमेंट ऑफ मैनेजमेंट स्किल के इस चैप्टर में मैं आपका स्वागत करता हूं। और आपसे एक बात और कहता हूं, अगर इस वीडियो को समझने में कोई प्रॉब्लम आ रही है ना तो मेरा रिक्वेस्ट है कि सारी वीडियो स्टार्टिंग से देखें। अगर आपने इससे पिछला वीडियो ठीक तरीके से नहीं देखा है, नोट्स नहीं बनाए हैं, तो आपको ये चैप्टर समझने में थोड़ी सी परेशानी होगी, इसलिए रिक्वेस्ट है पहले पिछला वीडियो ज़रूर देख लें। तो स्टाफिंग के बारे में बात करेंगे। जब आपको लगा कि भाई ठीक है, मुझे कंपनी का एक्सपेंशन करना है और सारे बिजनेस के स्ट्रक्चर को मैंने समझ लिया है, अब मैं नया स्टाफ रिक्रूट करना चाहता हूं, तो उसके क्या स्टेप्स होंगे। Number one, finding. सबसे पहले आप स्टाफ को फाइंड आउट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स का इस्तेमाल करेंगे। जैसे वेब, आप अपनी वेबसाइट पर एक पेज एक्स्ट्रा लैंडिंग पेज बनाएंगे जहां पर आप हायरिंग से रिलेटेड पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन फीड करेंगे कि ताकि कोई भी पर्सन वहां अपना रिज्यूमे सबमिट कर सके। इसके अलावा आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अलग अलग क्रिएटिव्स चलाएंगे कि भाई मुझे सेल्स के लोग चाहिए, मुझे मार्केटिंग के लोग चाहिए, ये क्राइटेरिया है, ये एक्सपीरियंस हमें चाहिए, इतना सैलरी हम ऑफर करेंगे, है ना, वो सारी चीज़ें हो गई। उसके बाद में आप कंसल्टिंग एजेंसीज़ को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कि जो फिफ्टीन डेज़ या वन मंथ सैलरी का आपसे एज ए इंसेंटिव लेते हैं। अब आपको लगेगा यार मैं एक महीने की सैलरी तो केवल एजेंसी को दे दूंगा। ध्यान रखिएगा, जब आप ये सारा काम खुद करेंगे ना तो पाएंगे कि एजेंसी से हायर कराना आपके लिए ज़्यादा आसान था और ज़्यादा कॉस्ट कॉन्शियस भी था। उससे ज़्यादा पैसे आप मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट में वैसे खर्च कर चुके होंगे। तो तरीका क्या है कि आप वेब के ज़रिए, आप सोशल मीडिया के ज़रिए, आप वेब पोर्टल्स के ज़रिए, वेब पोर्टल्स में जिस तरह के जॉब से रिलेटेड बहुत सारे पोर्टल हैं, नौकरी डॉट कॉम है और इस तरह के बहुत सारे वर्क इंडिया डॉट कॉम है, ऐसे बहुत सारे पोर्टल्स हैं जहाँ पर आप अपनी फाइंडिंग्स को डाल सकते हैं कि भाई ये ये जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ हमारी कंपनी में हैं। इसके अलावा आप ऑफलाइन कंसल्टिंग एजेंसीज जो हैं उनसे बातचीत कीजिए, उनको एक अपना जे डी भेजिए, जॉब डिस्क्रिप्शन भेजिए कि भाई मुझे ये नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ चाहिए, इस इस क्वालिटी के, इस इस एक्सपर्टीज़ के और इतने वर्क एक्सपीरियंस के साथ, और ये सैलरी हम ऑफर करते हैं। फाइंडिंग करने के बाद आप सबका रेगुलर इंटरव्यू कीजिए।
और इंटरव्यू में आपकी कंपनी के गोल अचीव करने से संबंधित सारे प्रश्न होने चाहिए, उनके एक्सपीरियंस जिस फील्ड में है उस फील्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस होने चाहिए। अब how to design a interview question, इसकी बहुत सारी वीडियोस आपको यूट्यूब जैसे चैनल पर मिल जाएंगी, गूगल पे भी आप सर्च करेंगे, या आपको खुद भी पता होगा कि आपके इंडस्ट्री में अगर कोई व्यक्ति आता है तो क्या क्या सवाल आपको पूछने हैं, अनुभव के बारे में आपको क्या पूछना है, ये सारी जानकारी आपको ऑलरेडी है। पर अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से ड्राफ्ट करते हैं तो आपके पास प्रोफेशनल स्टाफ आने वाला है। तो आपको क्या करना है, फाइंडिंग करनी है। जितने भी इंटरव्यूज़, नंबर ऑफ इंटरव्यूज़ आपने किए हैं उसको first round, second round of interview, third round of interview, इस तरीके से आप बनाएं। क्योंकि पहली बार में जब किसी व्यक्ति से इंटरव्यू के लिए मिलते हैं ना तो उसका फर्स्ट इंप्रेशन कई बार बहुत बेहतर होता है, लेकिन जैसे ही सेकेंड टाइम उससे मिलते हैं उसका सारा इंप्रेशन जो है वो धूमिल हो जाता है। फर्स्ट इंप्रेशन में कई बार हम गलत लोगों को भी हायर कर लेते हैं, इसीलिए सेकेंड राउंड ऑफ इंटरव्यू होना चाहिए जिसमें उनका I Q level हो गया, उनका कम्युनिकेशन स्किल्स हो गया, उनका वर्क एक्सपीरियंस हो गया, है ना, तो वो सारी चीज़ें। और थर्ड राउंड में हम ये देख लेते हैं कि ये व्यक्ति हमारी कंपनी के विज़न को अचीव करने में किस लेवल तक जा सकता है और कितना सपोर्टिव पर्सन ये है। और उसके बाद में आपको क्या करना है, लोगों की हायरिंग शुरू कर देनी है। आपको उनको ऑफ़र लेटर देना है और ऑफ़र लेटर के बाद उनकी हायरिंग कर लेनी है। और हायरिंग के बाद सबसे पहले जो शुरुआत करते हैं ना, वो प्रॉपर ट्रेनिंग की करते हैं। एक स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर क्या चाहता है कि अगर आपने किसी पर्सन को हायर किया तो पहले दिन से वो काम करना शुरू कर दे विदाउट एनी ट्रेनिंग। लेकिन एक कॉर्पोरेट कल्चर में जब किसी भी पर्सन को हायर किया जाता है तो सबसे पहला काम किया जाता है उसकी ट्रेनिंग पर। ट्रेनिंग में अलग अलग तरह की ट्रेनिंग हो गई, जैसे कंपनी का कल्चर क्या है, किस तरह के कल्चर में वो व्यक्ति काम करेगा, उस कंपनी के विजन्स क्या हैं, कैसे वो कंपनी अपने विजन्स को अचीव करना चाहती है, क्या उनके गोल्स हैं। उसके अलावा प्रोडक्ट से रिलेटेड ट्रेनिंग, इंफॉर्मेशन से रिलेटेड ट्रेनिंग, उस कंपनी के पूरे के पूरे बिजनेस सिस्टम जिसके लिए उसको हायर किया है उससे रिलेटेड पूरी ट्रेनिंग उसको दी जाती है और ट्रेनिंग के बाद में उसका टेस्ट लिया जाता है। ठीक है, बहुत सारी कंपनीज क्या करती है, किसी को हायर करती है ना तो उनको एक गेस्टेशन पीरियड देती हैं कि आपको फिफ्टीन डेज़ के लिए आपको ट्रायल पर रखेंगे, पहले आपकी तीन दिन की ट्रेनिंग होगी, अगले जो बारह दिन बचे हैं उसमें आपका पूरा टेस्ट एंड ट्रायल होगा और तब उसके बाद आप कंज्यूमर के साथ डील करेंगे। तो जो भी कंपनी इस प्रोसेस को फॉलो करती हैं उनके पास बेस्ट टीम निकल कर आती है। उसके बाद आपको ट्रेनिंग करनी है, प्रोडक्ट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, कंपनी के कल्चर, कंपनी का मेथड, कंपनी का सिस्टम, आपके टारगेट कैसे अचीव करने हैं, उसके स्टेप्स क्या हैं, उससे रिलेटेड क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उसकी हैं, क्या क्या लाइबिलिटीज़ उस व्यक्ति के ऊपर हैं और कैसे वो काम को करेगा, क्या उसका वर्क कल्चर होगा, सब कुछ उसको डिफाइन करना होता है उसकी ट्रेनिंग में। ट्रेनिंग के साथ साथ फिर उसको अंडर ट्रेनिंग रखते हैं किसी ना किसी एक्सपीरियंस स्टाफ के साथ, ताकि वो व्यक्ति उसके साथ जब काम करे तो समझ जाए कि इस कंपनी में मुझे कैसे आउटपुट देना है। फाइन। उसके बाद करते हैं रेगुलर मोटिवेटिंग। फ्रेंड्स, आज पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में जितनी भी कंपनीज हैं वो अपने एम्प्लॉयज़ से हायर रिजल्ट लेना चाहती हैं, लेकिन अपनी कई बार टीम को मोटिवेट नहीं कर पाते। ठीक है, आई बी एम जैसी कंपनी आई बी एम जैसी कंपनी अपनी टोटल रिवेन्यू का तैंतीस परसेंट इन्वेस्ट करते हैं अपने स्टाफ की ट्रेनिंग में और मोटिवेटिंग में, जिसकी वजह से उनके स्टाफ हमेशा मोटिवेटेड रहते हैं, और मोटिवेटेड रहते हैं तो हमेशा लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए वो भी प्रेरित रहते हैं। तो यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपकी फाइंडिंग ठीक से होनी चाहिए। फाइंडिंग करने के बाद हायरिंग, हायरिंग के बाद उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग, और ट्रेनिंग में आप भी अपने ट्रेनिंग मैनुअल डिज़ाइन कर सकते हैं, जैसे प्रोडक्ट से रिलेटेड ट्रेनिंग, कंपनी के कल्चर से रिलेटेड ट्रेनिंग, कंपनी के पूरे आ, कैसे हम ड्राइव्ड रिजल्ट हासिल करेंगे उससे रिलेटेड ट्रेनिंग, और एक्सपीरियंस स्टाफ के अंतर्गत उसको अंडर ट्रेनिंग काम कराना और उसके बाद में उसको फील्ड में भेजना या उसके बाद में उसको प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन के साथ पूरे काम को करने की परमिशन देना। और उसके लिए regular motivational training programs, workshop, seminar से मोटिवेटिंग कंटेंट या मोटिवेटिंग और अप्रिशिएटिंग उसके अप्रेजल्स, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे लोग मोटिवेट होते हैं। तो ये सारी चीज़ें स्टाफ फाइंडिंग में, स्टाफ को अपॉइंट करते समय, हायरिंग करते समय, ट्रेनिंग करते समय, मोटिवेटिंग करते समय आप लोगों को ध्यान में रखनी है, तभी आपकी टीम और कंपनी में वो कल्चर डेवलप हो पाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो क्या है, ऑर्गेनाइजिंग। आपने लोगों को हायर तो कर लिया, लेकिन अगर आप ठीक तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं कर पाएंगे, मैनेज नहीं कर पाएंगे, तो वो आपकी जो टीम है वो बिखर जाएगी। आपको क्या करना है, आपको टाइम, मनी एंड रिसोर्सेज का सही तरीके से यूटिलाइजेशन करना है। मतलब आपका टारगेटेड टाइम जो आपने दिया है उसमें आपके डिज़ायर्ड रिजल्ट्स क्या हैं, उन डिज़ायर्ड रिजल्ट को टाइम बाउंड के साथ कैसे अचीव करना है। उसके बाद जो मनी आपके पास अवेलेबल है उस मनी से बेस्ट आउटपुट कैसे निकालना है, ताकि आपका जो कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन हो बहुत ज़्यादा ना हो जाए। अगर कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो आप मार्केट में अपने आप को एस्टेब्लिश नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री है। तो कॉम्पिटिशन के इस दौर में अपने आप को दूसरों से अलग बनाए रखना और अपनी कॉस्ट को हमेशा घटाए रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और हम हमारी कंपनी में इस बात को ज़रूर फॉलो करते हैं कि कैसे हम कॉस्ट कॉन्शियस बन सकते हैं। उसके अलावा रिसोर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करेगा कि आपके पास जो रिसोर्सेज हैं उनका हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन होना चाहिए। अगर आपके रिसोर्सेज अंडर यूटिलाइज रह जाएं तो वो भी एक तरह का लॉस है। अगर आपके रिसोर्सेज अंडर यूटिलाइज रह जाएं तो वो भी एक तरह का लॉस है। मैं इसको एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो one thousand piece per day है और आपकी जो लेबर कॉस्ट है वो वन रुपये पर पीस है, तो एक हज़ार रुपये के हिसाब से एक हज़ार रुपये आपकी कॉस्ट आ जाएगी उतने नंबर ऑफ पीसेस को प्रोड्यूस करने में, फाइन। लेकिन अगर आप एक हज़ार से कम प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, मान लीजिए आपने आठ सौ किया, तो आपको लगा कि मैंने दो सौ लेबर भी तो कम पे की है, आठ सौ आपने प्रोड्यूस किया तो आपको ये भी तो लगा यार दो सौ अगर कम प्रोडक्शन हुआ है तो लेबर भी तो हमने कम पे की है, पर जो आपका मैनेजमेंट का स्टाफ है उसकी सैलरी फिक्स है। मैं कहता हूं आपके मैनेजमेंट के स्टाफ पर एक लाख रुपए खर्च हुए, तो उस एक लाख रुपए के खर्चे में अगर मैं एक महीने का देखूं तो तीस से गुना कर लो, तीस हज़ार तीस हज़ार प्रोडक्ट बनने चाहिए थे। तो एक लाख के खर्चे में आपकी एवरेज तीस हज़ार से मीटअप होनी चाहिए थी, लेकिन एक लाख के खर्चे में दो सौ कम, मतलब आठ आठ या चौबीस, चौबीस हज़ार प्रोडक्ट से आपकी कॉस्ट मीटअप हो रही है। मतलब एक लाख रुपए फिक्स कॉस्ट खर्च करने के बाद आपको तीस हज़ार प्रोडक्ट बनने चाहिए थे, जबकि आपके बन चौबीस हज़ार रहे हैं। तो आपके रिसोर्सेज अंडर यूटिलाइज रह गए, हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज नहीं हुए, जिसकी वजह से कॉस्ट आपकी ज़्यादा हो गई। भाई एक हज़ार को तीस हज़ार से भाग करो या चौबीस से भाग करो, आपको पता है कि इसमें आपकी कॉस्ट बढ़ जाने वाली है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपका टाइम सही तरीके से यूटिलाइज हो, आपकी मनी सही तरीके से यूटिलाइज हो और आपके रिसोर्सेज अंडर यूटिलाइज ना रह जाएं। अगर आप इन बातों को ठीक से ध्यान रखते हैं तो आप ठीक तरीके से अपने बिजनेस को डेवलप कर पाएंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है, पावर ऑफ डेलीगेशन, कि आपके पास जो राइट्स हैं, जो पावर्स हैं, उसको आप डेलीगेट करें। प्रॉब्लम पता है क्या है, एक सिंगल बिजनेस ओनर जो होता है ना, वो सारे का सारा कंट्रोल एंड मैनेजमेंट की पावर अपने हाथ में रखता है। मटेरियल जाना है खुद डिस्पैच करेगा, मटेरियल आना है खुद चेक करेगा, मटेरियल प्रोडक्शन में डलना है खुद चेक करेगा, सेल्स वालों से खुद बात करेगा, मार्केटिंग से खुद करेगा, बिलिंग का खुद काम करेगा, tax and different different department है उनका काम खुद करेगा, जिसकी वजह से वो उन्हीं कामों में उलझा रह जाता है। मैंने कहा था ना कि बिजनेस के दो पार्ट हैं, एक तो बढ़ाना और दूसरा चलाना। अगर आप इन दोनों में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आप आपको अपनी पावर को डेलीगेट करना पड़ेगा। किसको? राइट जॉब, राइट पीपल और राइट रिजल्ट। अगर आप सही जॉब के लिए सही व्यक्ति को सही रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दें तो आपके पास राइट रिजल्ट आता है। फाइन। तो आपको क्या देखना है कि उस काम, वो जो जॉब है उसके लिए राइट पर्सन कौन है और वो राइट पर्सन क्या आपको राइट रिजल्ट दे रहा है, नहीं तो उसकी दोबारा से मॉनिटरिंग करेंगे। आपने जो पावर डेलीगेट की है वो पावर किसी और को डेलीगेट करेंगे। होता नहीं है बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में देखो, अगर कोई अच्छा परफॉर्मर नहीं है तो वहाँ पर उसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है या उसको टर्मिनेट कर दिया जाता है और दूसरे स्टाफ को रिक्रूट कर लिया जाता है। तो यहाँ पर आपका जॉब जो है उसके हिसाब से पर्सन राइट होना चाहिए। जो पर्सन राइट है वो राइट रिजल्ट दे रहा है या नहीं, अगर नहीं तो आप देखिए क्या आपको चेंज करना है, उसकी ट्रेनिंग को अपग्रेड करना है या उसको मोटिवेट करना है या उसको दोबारा से ये बात समझानी है कि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो हम आपको टर्मिनेट कर देंगे, आपकी जगह कोई बेहतर स्टाफ हायर करेंगे। उसके बाद सुपरवाइजिंग। फ्रेंड्स, आपने पावर को डेलीगेट तो कर दिया, लेकिन अगर आप उसकी मॉनिटरिंग नहीं करेंगे, उसको सुपरवाइज नहीं करेंगे तो आपके डिजायर्ड रिजल्ट भी आपको हासिल नहीं होंगे। इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप किस तरह से सुपरवाइज करें। सुपरवाइजिंग का मतलब है जिस जिस व्यक्ति को जो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, जिस जिस व्यक्ति को ऑर्गेनाइजेशन में जो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी के प्रति क्या व्यक्ति वैसा रिजल्ट दे रहा है जैसा आप चाहते हैं। यदि नहीं तो आपको ये मॉनिटर करना पड़ेगा। आपको मॉनिटर क्या करना है कि उसकी डे परफॉर्मेंस क्या है, उसकी पर डे परफॉर्मेंस क्या है, क्या वो डिजायर्ड रिजल्ट हासिल कर पा रहा है, यदि नहीं तो उसको ट्रेनिंग करो उसकी, उसको मोटिवेट करो। क्या वो आपके द्वारा बनाए गए स्टैंडर्ड एंड प्रोसीजर्स को फॉलो कर रहा है, जैसे आपने जो तरीके बताए थे क्या उसी मेथड को इंप्लीमेंट कर रहा है। क्या अगर ऐसा नहीं है तो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर आपको ठीक करना आना चाहिए। आपको इसी बात की मॉनिटरिंग करनी है, इसी बात को आपको सुपरवाइज करना है। एक डायरेक्टर का काम ही सुपरविजन का होता है, मैनेजमेंट का होता है, निर्देशन का होता है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपने बिजनेस में किस तरह से अपनी टीम का कल्चर डेवलप करते हैं ताकि वो आपके द्वारा ड्राइव रिजल्ट्स को आपको डिलीवर कर पाए। इसीलिए इंपॉर्टेंट है राइट तरीके से सुपरवाइजिंग। आप देखिए, मैं छोटा सा एग्जांपल इसको आपको देता हूं और आप अच्छे इसको कोरिलेट भी कर पाएंगे। एक फैक्ट्री में जहां लेबर वर्क होता है ना, वहां पर मान लीजिए एक फैक्ट्री में पाँच सौ लेबर काम करती है, तो पाँच सौ के पाँच सौ लेबर एक आदमी को रिपोर्ट नहीं करते। हर दस के ऊपर एक कौन होता है? सुपरवाइजर। मतलब एक सुपरवाइजर का काम होता है दस लोगों से डिजायर्ड रिजल्ट हासिल करना। मतलब कि इस कंपनी में लगभग पचास सुपरवाइजर हैं, हर सुपरवाइजर के पास दस लोग हैं, तो ये पाँच सौ लोग मिलकर काम कर रहे हैं। फाइन। अब जो ये पचास के पचास सुपरवाइजर है ना, इनको भी दो टीम में बांट दिया गया है कि पच्चीस सुपरवाइजर के ऊपर एक मैनेजर है, पच्चीस सुपरवाइजर के ऊपर एक मैनेजर है, और ये दोनों के दोनों मैनेजर किसको रिपोर्ट करते हैं? अपने प्रोडक्शन मैनेजर को, जो हेड है, या प्रोडक्शन हेड को, या डायरेक्टर को। मतलब डायरेक्टर ने निर्देशन किसको दिया? इन दो मैनेजर्स को। इन दो मैनेजर्स ने किसको दिया? अपने सुपरवाइजर को। और सुपरवाइजर ने वो इन, आ, जो इंस्ट्रक्शन है वो किसको दी? लेबर को, ताकि आपके डिजायर्ड रिजल्ट हासिल हो सके। इसको दूसरे एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। ये बात आप स्कूल्स में भी देखते हैं कि स्कूल में कौन हो गया? एक प्रिंसिपल। प्रिंसिपल ने वो इंफॉर्मेशन किसको दी? अपने इंचार्ज को, जो सभी टीचर्स का इंचार्ज है, हेड टीचर जो वहाँ पर है या वाइस प्रिंसिपल वहाँ पर है। और उस हेड इंचार्ज टीचर ने क्या करा? वो इन्फॉर्मेशन सभी टीचर्स को सर्कुलेट कर दी कि भाई ये ये हमें डिजायर्ड रिजल्ट चाहिए, या ये टॉपिक हमें पढ़ाने हैं, ये सब्जेक्ट हमें पढ़ाने हैं, ऐसे हमें अपने स्कूल को और बेहतर बनाना है, ये हमें डिजायर्ड रिजल्ट हासिल करने हैं। अब टीचर ने क्या किया? क्लास मॉनिटर को वो सारी इन्फॉर्मेशन बता दी कि भाई क्लास मॉनिटर का काम है ये सारी की पूरी की पूरी क्लास को देखना। और क्लास मॉनिटर के अंडर में जितने एक क्लास में इतने बच्चे हैं, तीस बच्चे हैं, चालीस बच्चे हैं, उन्होंने वो सारे इंस्ट्रक्शन अपने स्टूडेंट्स को दे दी, अपने जो बाकी साथी हैं जो जनरल क्लास स्टूडेंट्स हैं उनको दे दी। तो क्लास स्टूडेंट्स की इन्फॉर्मेशन को कौन पास आउट कर रहा है? Class monitor. Class monitor को कौन टारगेट कर रहा है? टीचर। टीचर को कौन टारगेट कर रहा है? जो वहां पर इंचार्ज, टीचर इंचार्ज है, ठीक है। और टीचर इंचार्ज को कौन कर रहा है? वाइस प्रिंसिपल या डायरेक्ट प्रिंसिपल। और प्रिंसिपल को कौन मॉनिटर कर रहा है?
मैनेजमेंट की टीम जिनका वो स्कूल है, मतलब निर्देशक जो इसके डायरेक्टर हैं स्कूल के, उनका काम क्या है? डायरेक्शन देना प्रिंसिपल को। और इस तरीके से पूरा स्ट्रक्चर काम कर रहा है और इसी तरह से स्ट्रक्चर आपके बिजनेस में भी काम करता है। ज़रूरत है सही सुपरवाइजिंग की, मॉनिटरिंग की, पूरे स्टैंडर्ड एंड सिस्टम को फॉलो करने की, और कहीं कोई रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर रह गया तो उनकी दोबारा से ट्रेनिंग करने की, और ट्रेनिंग के बाद में उनको मोटिवेट रखने की, ताकि वो आपके डिज़ायर्ड रिजल्ट को हासिल करने के लिए हमेशा प्रेरित रहें। तो फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी आपके बिजनेस के लिए। आप इन बातों को ध्यान से नोट करने के अलावा अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें और देखें कहाँ कहाँ पर आपको क्या क्या चीज़ें इंप्लीमेंट करनी है, ताकि आप भी अपने बिजनेस को डिज़ायर्ड रिजल्ट की ओर लेकर जाएं। कोई भी क्वेश्चन आपके मन में है तो उसको डायरी में ज़रूर नोट करें, क्योंकि क्यू एंड ए सीरीज़ में हम लोग बात करेंगे आपके सभी सवालों के जवाब की। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।